हेलो एवरीवन, आप सबने तो ऐसे बहुत सारे manhwa या फिर anime देखे होंगे जिसके अंदर कोई कमजोर सा प्रोटागनिस्ट अपने system यानी कि गोल्डन फिंगर के साथ दूसरी दुनिया में जाता है और जिस गोल्डन फिंगर की मदद से बाकी सबको जो सब कुछ हासिल करने में अपना पूरा जिंदगी लग जाता है उसे वो आसानी के साथ हासिल कर लेता है। पर क्या आप लोगों ने कभी ये सोच के देखा है कि इतने पावरफुल बन जाने के बाद आखिरकार उसके साथ क्या होता है? क्या इतना पावरफुल बनने के बाद उसका जिंदगी पूरी तरह से खुशियों से भर उठता है या फिर आखिर तक उसके जिंदगी में सिर्फ बोरियत ही बचा रहता है? और अगर आप लोगों को इसके बारे में पता नहीं है तो फिक्र मत कीजिए, क्योंकि इस कहानी के अंदर हम लोग इसके बारे में जानने वाले हैं। तो ये कहानी है हम लोग के प्रोटैगनिस्ट नानगोंग यानटियान के बारे में, जो तो कहानी के शुरुआत में ये कह रहा था कि बाकी सब isekai प्रोटैगनिस्ट के जैसा ही वो जब इस cultivation से भरे हुए दुनिया के अंदर आया था तब उसे भी अपना गोल्डन फिंगर यानी कि system सब मिला था, जिसके मदद लेता हुआ बाकी सबको जो हासिल करने में पूरा जिंदगी बीत जाता है वो तो बहुत ही आसानी के साथ एक ही साल में वो हासिल कर लेता है। और जिसके बाद हर तरह का डिवाइन मार्शल आर्ट और हेवनली मिस्टिक फायर को मास्टर करना तो वन टेन के बाएं हाथ का खेल हो चुका था। और आखिर तक वो इतना ही पावरफुल बन जाता है कि दुनिया के सबसे पावरफुल सात सेंट भी आके तो उसके डिसाइपल बनने के लिए उतावले होते हैं। और कहानी पर ही खत्म नहीं होता, क्योंकि इसके बाद वन टियन दुनिया का सबसे पावरफुल जो नाइन हेडेड डीमन गॉड था उसे इतनी बुरी तरीके से हराता है जो तो हार मानता हुआ टियान को अपना बॉस बना लेता है। और जिसके बाद नाइन हेडेड डीमन के अंदर जितने सारे डीमन थे सब भी तो टियान का गुलाम बन जाते हैं। और आखिर में बच जाता है इस कहानी का मेन विलेन जो कि एक ड्रैगन था जिसका नाम वर्मिलियन प्राइमोर्डियल ड्रैगन बताया जाता है, जिसका दिल तोड़ते ही तो वो बच्चों लड़ने के जगह झटपट करके टियान को ही अपना मालिक मान के टियान का माउंट बन जाता है। और इसी के साथ सीन प्रेजेंट में आता है जहाँ पे तो वान टियान वॉइड में बैठा बैठा हुआ से लेता हुआ सोच रहा था कि आखिरकार मैं इस cultivation से भरे हुए दुनिया के अंदर आया क्यों था, यहाँ पे आने के बाद मुझे आखिर मिला ही क्या। इस दुनिया पे आने के बाद system का दिया हुआ हर एक मिशन को कंप्लीट करता हुआ और हर एक दुश्मन को मारने के बाद इतने पावरफुल बन के मुझे क्या मिला, सिर्फ बोरियत से भरा हुआ जिंदगी। पर तब भी टियान तो अपने आप को दिलासा देते हुए कह उठते हैं कि अरे ये मैं क्या कर रहा हूँ, मैं तो इस दुनिया का सबसे पावरफुल इंसान हूँ, मैं अगर चाहूँ तो कुछ भी कर सकता हूँ, तो ये बोरियत क्या है, इससे तो मैं चुटकी बजाते ही दूर कर दूंगा। और आखिर मैं इस बोरियत को हराऊं तो हराऊं कैसे। और ये कहता हुआ तो वो टियान सच्ची में एक चुटकी बजाता हुआ अपने पास तरह तरह का पकवान ले आता है, जो सब कुछ देखने में ना सच्ची में बहुत ही लाजवाब लग रहा था। पर इतने सारे लाजवाब पकवान से भी टियान का जी नहीं भरता है, जो तो और एक बार चुटकी बजाता हुआ दुनिया के सबसे पावरफुल पावरफुल हथियार को अपने पास बुला लेता है। और ये सब ट्रेजर इतने ही पावरफुल थे कि अगर किसी को एक भी मिल जाता है ना तो उसके लिए तो एक आधे कॉन्टिनेंट के ऊपर राज करना आसानी हो जाएगा। पर पहले जैसे ही इससे भी टियान का जी नहीं भरता है, जो तो दो बार से टोनी चच्चे की तरह स्नैप करता है। और इस बार स्नैप करते ही तो टियान के पास बहुत सारे बहुत खूबसूरत खूबसूरत से लड़की आ जाते हैं, जो तो आते ही ना तरह तरह तरीके से टियान को रिझाना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन इन सब से भी तो सख्त लौंडे का दिल नहीं पिघलता है, जो तो इन सबको ही वापस भेजता हुआ सोचता है कि मैं आखिर अपनी जिंदगी में क्या ही करूं। कोई भी एक आम इंसान का दिल इतना ही छोटा है कि उसके अंदर अगर एक बूंद पानी खुशी का गिर गया तो वो तो बहुत खुश हो जाता है, लेकिन मेरा दिल मेरा दिल इतना छोटा नहीं, मेरा दिल तो बहुत बड़ा है। और ये सब कुछ सोचता हुआ टियान यहाँ पे तो अंगड़ाइया लेता हुआ एक जोरदार उबासी छोड़ता है। और यहीं पर तो हम लोग को ये दिखाया जाता है कि उबासी लेने के बाद से टियान के आँख से एक छोटा सा आँसू का बूंद नीचे की तरफ़ चला जाता है, जो तो सीधा एक बंजर सा प्लानिट की तरफ़ बढ़ रहा था।
जो और
जिस प्लानिट को करीब से दिखाने पे तो हम लोग को पता चलता है कि सच्ची में ये प्लानिट तो पूरी तरीके से सूख चुका है और इसी सूखी रूखी प्लानिट के ऊपर ही टियान का जो आँसू का बूंद था वो तो आके गिरता है और जो गिरते ही तो आहिस्ता आहिस्ता करके पलक झपकने के स्पीड से वो जो बंजर सा प्लानिट था वो तो पूरी तरीके से फूल फल उठता है।
पर
दूसरे और इस सबसे अनजान टियान तो अभी तक वही सोच रहा था कि देखो ना मेरा ज़िंदगी कितनी बुरे से भरा हुआ है, जो तो अभी यहाँ पे थर्ड वाल को तोड़ता हुआ हम सबसे हाँ हम सबसे कहता है सबको ये सब कुछ manhwa और anime बहुत अच्छा लगता है जिसके अंदर कोई भी प्रोटैगनिस्ट दूसरी दुनिया में अपने system के साथ जाके बहुत पावरफुल बन जाता है।
तुम ले
लेकिन क्या तुम लोगों को ये पता है इतने पावरफुल बन जाने के बाद तो आहिस्ता आहिस्ता करके उस प्रोटैगनिस्ट का हर एक चीज से दिल उठ जाता है।
और
अभी तो तुम लोग देख ही सकते हो कि मेरा हालत भी वैसा ही बन चुका है।
पर
मैं अगर कहूँ तो मेरे जिंदगी का सबसे अच्छा वक्त तो शुरुआत वाले दिन थे, जहाँ पर ना एक लोअर रियल्म के मॉन्स्टर के साथ लड़ने में भी मुझे अपना जी जान लगाना पड़ता था। एक ऐसा लड़ाई जिसके अंदर तुम्हें अपने हंड्रेड परसेंट से भी ज़्यादा देना पड़ता है और जहाँ पे तुम्हें पता है कि तुम कभी भी मर सकते हो।
और ये
सब कुछ कहता हुआ है तो टियान को पता चल जाता है कि उससे अपने बोरियत को दूर करने के लिए क्या करना पड़ेगा। जो तो हंसता हुआ कह उठता है कि मुझे पता चल चुका है, अगर मैं इस बोरियत को हटाना चाहता हूँ तो मुझे लड़ना पड़ेगा। और लड़ने के बाद से मुझे ये याद आ गया कि इस दुनिया में अभी तक कोई बचा हुआ है जिसके साथ अभी तक मैंने लड़ा नहीं है।
और
इसी के साथ तो टियान उससे बुलाता हुआ कहता है कि अरे वही कहाँ हो, झटपट करके यहाँ पे आ जाओ। जहाँ पर तो हम लोग को पता चलता है कि यार ये तो और कोई नहीं बेचारा वर्मिलियन प्राइमोर्डियल ड्रैगन था, जो तो अपने मालिक के पुकारते बिजली के रफ्तार में वान टियान के पास चला आता है।
और
आते ही तो बच्चों क्या उठता है कि बताइए मास्टर मुझे क्या करना है। जिस पे तो टियान हंसता हुआ कहता है कि कुछ ज्यादा नहीं, बस तुम्हें मुझसे लड़ना पड़ेगा। जो सुनते तो वर्मिलियन चौंक उठता है, जो तो क्या उठता है कि मास्टर ये आप क्या बोल रहे हैं, क्या आपको मेरे ऊपर शक हो रहा है, क्या आप ये टेस्ट करना चाहते हैं कि मैं कितना वफादार हूँ? तो मैं कह दूँ कि मैं आपका ना वफादार ड्रैगन हूँ और आप जो भी मुझसे करने के लिए कहेंगे मैं तो वही करूंगा। पर टियान तो गुस्से के साथ कह उठते हैं कि बेवकूफ मैं कोई टेस्ट नहीं ले रहा, मैं तुम्हें ये ऑर्डर दे रहा हूँ कि तुम मेरे ऊपर हमला करो और हाँ हमला करते वक्त तुम मुझे मारने का कोशिश भी करना।
लेकिन
लेकिन वर्मिलियन को तो अभी तक ये सब कुछ टेस्ट ही लग रहा था, जो तो कहता है कि मास्टर आप ये जो सब कुछ कर रहे हैं ना इसे छोड़ दीजिए, वैसे भी अगर आप मुझे पीटना चाहते हैं तो पीट सकते हैं और अगर आप चाहते हैं तो आप मेरा हड्डी पसली एक भी कर सकते हैं, फिर भी मेरे मुंह से आपके खिलाफ एक भी लफ्ज नहीं निकलेगा।
जो
सब कुछ सुनने के बाद बेचारा टियान तो कहता है कि अरे बुद्धू मैं तुमसे सच्ची मुच्ची का लड़ने के लिए कह रहा हूँ, अगर तुम मुझसे नहीं लड़ोगे तो मेरा वो कैसे दूर होगा।
जिस
इस पे तो वर्मिलियन कह उठते हैं कि मास्टर आप ये क्या कह रहे हैं, मैं आपका वफादार हूँ और मैं आपके ऊपर हमला क्या आपके तरफ आंख उठा कर देखने का साहस भी नहीं कर सकता, अगर आप इतना ही फाइट करना चाहते हैं तो आपके लिए वो नाइन हेडेड डीमन किंग अच्छा रहेगा।
पर अगर
दूसरी ओर टियान तो ना लड़ पाने के वजह से मानो सदमे में जा चुका था, पर तभी तो वर्मिलियन के मुंह से नाइन हेडेड डीमन किंग के नाम सुनते ही वो क्या उठते हैं कि तुमने क्या कहा।
तो
वर्मिलियन क्या उठते हैं कि हाँ मास्टर आप सही सुन रहे हैं, वो जो नाइन हेडेड डीमन किंग है ना वो आजकल कुछ ज्यादा ही उड़ रहा है।
उस
डीमन ने तो मुझ जैसे एक बेचारे का दो तीन डेन के ऊपर कब्जा भी कर लिया और मुझे ये भी सुनने मिल रहा है कि वो ना आपको धोखा देने के लिए एक बहुत पावरफुल आर्मर बना रहा है।
जो
सुनते ही तो टियान और एक बार टोनी चच्चे की तरह स्नैप करके वर्मिलियन ड्रैगन के साथ ही यहाँ से गायब हो जाता है। और इसी के साथ सीन शिफ्ट होकर कुछ डिमोनिक क्रिएचर को दिखाया जाता है जो सब तो यहाँ पे मजे के साथ अपने लॉर्ड को पूछ रहे थे।
पर
तभी ना इन्हीं डिमोनिक क्रिएचर के पीछे कुछ तो आके धड़ाम करके गिरता है, जहाँ पे तो धूल वूल हट जाने के बाद हम लोग को पता चलता है कि ये तो और कोई नहीं वर्मिलियन ड्रैगन था जो तो यहाँ पे आते ही जोरदार तरीके से दहाड़ना स्टार्ट कर देता है। दूसरे ओर तो वर्मिलियन ड्रैगन को देखते ही जितने सारे छोटे मोटे डिमोनिक क्रिएचर थे सब तो डर का मारे दुम दबा के यहाँ से भागना स्टार्ट कर देते हैं। और यहीं पर तो ये सब कुछ हलचल सुनने के बाद दूसरे ओर से एक बड़ा सा डिमोनिक इंसान बाहर आता है जिसका तो एक साथ तीन सिर थे, जहाँ पे तो हम लोगों को ये पता चलता है कि ये तीन सिर वाला डीमन ही तो इस सब छोटे मोटे डीमन का मास्टर था। तभी तो उसे तीन सिर वाले डीमन का एक सिर कह उठता है कि तुम सब बेवकूफ किसी काम के नहीं हो, ऐसे भागने से तो अच्छा है जाओ जाके वो जो खोलते हुए लावा है उसके अंदर जंप लगा दो। जो बात सुनते ही तो दूसरा वाला सिर जोर जोर से रोना स्टार्ट कर देता है और अपने एक सिर को ऐसा रोता हुआ देख के जो मेन सिर था वो तो क्या उठता है कि बस बहुत हो गया, ऐसे रोना बंद कर दो।
और इसी
इसी के साथ वो तो वर्मिलियन ड्रैगन से कहता है कि वही पुरानी चीज क्या हुआ, क्या तुम यहाँ पे अपने बेकार से बच्चों के मरने का बदला लेने के लिए आए हो? और फिर तो हम लोग को ये पता चलता है कि ये तीन सिरों वाला डीमन तो और कोई नहीं असुरा हेलस्केप का सुप्रीम ओवरलॉर्ड यानी कि नाइन हेडेड डीमन गॉड था, जिससे तो वर्मिलियन कह उठता है कि अरे तुमने मुझे क्या सोच के रखा है, माना कि कुछ सालों से मैं तुम्हारे ऊपर कुछ ज्यादा ही गुस्सा हूँ, लेकिन फिर भी क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि इतने से छोटे से बात के लिए मुंह उठा के मैं तुमसे लड़ने के लिए आ जाऊंगा?
और
मैं तो बस यहाँ पे तहकीकत करने के लिए ही आया था। मुझे ये सुनने मिला है कि तुम छुपते छुपाते दूसरे दुनिया का एक बहुत पावरफुल डिमोनिक आर्मर को बना रहे हो, तो क्या सच्ची में तुम उस डिवाइन वेपन की मदद से मुझे हराने के बारे में सोच रहे हो? जिस पे तो नाइन हंड्रेड डीमन क्या होता है कि बकवास बंद करो, वैसे भी तुम्हें हराने के लिए मुझे किसी हथियार का जरूरत नहीं है, वैसे भी अगर तुम लड़ना ही चाहते हो तो आओ ना, ये किंग तो हमेशा लड़ने के लिए तैयार रहता है।
नहीं है।
और ये कहने के बाद ही तो दोनों के दोनों यहाँ पे एक साथ अपने पावर को रिलीज करना स्टार्ट कर देते हैं। दूसरी ओर तो इन दो पावरफुल हस्ती के बीच में बेचारे डिमोनिक इंसान सारे के सारे फंस जाते हैं, जो सब तो अभी ये सोच रहे थे कि अगर ये दोनों यहाँ पे फाइट करना स्टार्ट कर देते ना तो हम लोगों के साथ साथ तो ये पूरा जगह ही तबाह हो जाएगा।
लेकिन
लेकिन तब भी तो यहाँ पे एंट्री होता है टियान का, जो तो आते ही क्या होते हैं कि अरे रुक जाओ बच्चे, मुझे लगता है तुम्हें थोड़ा सा गलतफहमी हो रहा है, क्योंकि नाइन हेडेड डीमन किंग तुमसे फाइट करने के लिए यहाँ पे वर्मिलियन नहीं, मैं यानी कि नान गोंग यान टियान आया हूँ। दूसरी ओर तो टियान को देखते ही वो नाइन हेडेड डीमन किंग इतना ही डर जाता है कि डर का मारा तो झटपट करके टियान के सामने आके झुकता हुआ कहता है कि my Lord, मुझे पता नहीं था कि ये आप है, अगर पता होता तो मैं थोड़े ये गलती करता, लेकिन जो भी हुआ अनजाने में ये जो मैं गलती कर चुका हूँ इसके लिए तो मुझे से एक डीमन का मर जाना ही अच्छा है। जो देखता हुआ तो टियान कह उठता है कि अरे तुमने कोई भी गलती नहीं किया, वैसे भी मैं तो तुमसे यहाँ पे लड़ने आया हूँ, चलो ही ना पुराने वक्त की तरह और एक बार लड़ ले, वैसे भी तुम्हें क्या याद नहीं है पहले तुम कैसे मुझसे लड़ा करते थे। और वो नाइन हंड्रेड डीमन गॉड तो अपने लॉयल्टी दिखाने के चक्कर में खुद ही अपना एक सिर को काट देता है। जो देखते ही तो टियान उसे रुकाता हुआ क्या उठता है कि अरे तुम ये क्या कर रहे हो, रुक जाओ। और वो नाइन हंड्रेड डीमन गॉड कहाँ ही रुकने वाला था, वो तो एक साथ अपने दोनों सिर को एक काट फेंकता है। और ये कर लेने के बाद वो डीमन गॉड तो क्या उठता है कि मास्टर मुझे माफ कर देना, मुझे नहीं लगा था इन हजार सालों में मेरा ये जो दो नया सिर होगा था इससे आपका कोई फर्क पड़ेगा, इसलिए मैंने आपको इसके बारे में नहीं बताया था, पर मुझे नहीं लगा था कि मेरे इन दो सिरों के वजह से आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा।
दूसरे और नाइन हंड्रेड डिमन गॉड का ये कारनामा देखने के बाद तो वर्मिलियन ड्रैगन मनी मन कुछ ज्यादा ही खुश हो रहा था। और फिर तो वर्मिलियन को ऐसे हंसता हुआ देखते ही तो वो डीमन गॉड झटपट करके वर्मिलियन के पास जाता हुआ कहता है वो आखिरकार मुझे ये समझ आ गया कि इसके पीछे तुम्हारा हाथ है, तुम मुझसे डरते हो इसीलिए तुम मास्टर को मेरे खिलाफ करने का कोशिश कर रहे हो। जिससे गुस्सा होता हुआ वर्मिलियन क्या उठता है कि मैं तुमसे डरता हूँ, ये गलतफहमी तुम्हें कब से हो गया, वैसे भी अगर मैं चाहूँ ना तो एक ही छींक से तुम्हारे इस पूरी जगह को तबाह कर सकता हूँ। और ऐसे ही तू तुम्हें मैं करता हुआ दोनों ही तो यहाँ पे लड़ना स्टार्ट कर देता है। और इन दोनों के फाइट के बीच में फंसा था तो हम लोग का बेचारा टियान, जो तो अभी ये सोच रहा था कि आखिरकार वो यहाँ पे किस काम के लिए आया था और यहाँ पे आखिर क्या हो रहा है। और जो तो और एक बार चुटकी भरा के यहाँ से गायब होता हुआ दोबारा से अपने वॉइड में वापस चला आता है। जो तो यहाँ पे आते ही अपने आप को कोसता हुआ कहता है कि आखिर यहाँ पे ये सब कुछ क्या हो रहा है, मेरे दिल में ये जो बड़ा सा सूनापन है ये तो लगता है पहले से भी ज्यादा बड़ा हो चुका है। चलो छोड़ो इसे अभी जाने दो, वैसे भी एक काम करने जा रहा हूँ, दूसरा ये हो रहा है, इससे अच्छा तो ये होगा कि यहाँ पे बैठ बैठ के एक दो cultivation वाली किताब को ही पढ़ लेता हूँ। और ये कहते ही तो वो झटपट करके अपने पास एक मार्शल आर्ट वाली किताब को सामान कर लेता है, जिसके अंदर ना beast taming cultivation, sword cultivation, demonic cultivation और यानी यंग cultivation जैसे बहुत तरीके का नया नया cultivation टेक्निक था, जिनमें से भी ऑलरेडी टियान ने 49 टेक्निक को मास्टर कर लिया था। पर तभी ना परागो टियान को तो किसी का जोर जोर से हंसने का आवाज सुनाई देता है, जहाँ पे देखने के बाद तो उसे पता चलता है कि ये हंसने का आवाज तो नीचे एक हरे भरे प्लानेट से आ रहा था, जहाँ पे तो उसी हरे भरे प्लानेट को और भी करीब से देखने के बाद तो टियान को पता चलता है कि यह हंसी का आवाज तो एक छोटू से एलियन क्रिएचर का था। और जिस नन्हे से क्रिएचर को तो यहाँ पे मछली पकड़ते हुए दिखाया जाता है और मछली मिल जाने की वजह से वो तो आज कुछ ज्यादा ही खुश था, जो तो कह रहा था कि आज घर जाते ही इस मछली से एक बहुत ही लाजवाब सूप बनाऊंगा जिससे आप सब करते ही मम्मी झटपट करके ठीक हो जाएंगी। पर तभी तो यहाँ पे वो टियान उठता हुआ एंट्री लेता है, जिसे देखते ही तो वो छोटू सा क्रिएचर डरता हुआ कहता है कि मम्मी मुझे बचा लो, मुझे एलियन खाने के लिए आ चुका है। लेकिन टियान तो उसी छोटू से क्रिएचर के ऊपर हार्ट स्टीलिंग मंत्र का इस्तेमाल करता हुआ उससे पूछता है कि थोड़ा सा मुझे भी तो बताओ छोटू मियाँ, तुम इतने खुश क्यों हो? जिस पे तो छोटू मियाँ गुस्से के साथ कहता है कि तुम्हें क्या दिखाई नहीं दे रहा है, मुझे यहाँ पे मछली मिला है इसीलिए मैं इतना खुश हूँ। तो टियान तो मुंह बनाते हुए कहता है कि तुम्हें तो बस एक छोटू सा मछली ही मिला है, इस पे इतना खुश होने का क्या बात है। जिसके रिप्लाई में छोटू मियाँ कहता है कि तुम्हें शायद पता नहीं होगा, लेकिन इस एक छोटू से मछली पकड़ने से ही मुझे बहुत खुशी मिलता है। ये जो सामने का बड़ा सा डैम देख रहे हो ये हमेशा ऐसा नहीं था। मैं जब सौ सालों पहले जन्मा था तब मेरे मॉम ने मुझसे कहा था ये जगह पहले टेक्नोलॉजी और साइंस से भरा हुआ था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता करके पूरी जगह के अंदर बैक्टीरिया और डिजीज फैल गए और जिसके वजह से हर कोई एक दूसरे के साथ रिसोर्स के लिए लड़ने लगे और आहिस्ता आहिस्ता करके इस सब कारण के वजह से ये पूरा बड़ा सा प्लानिट बंजर भूमि में तब्दील हो गया। जो सब इस लड़ाई से भाग गए वो सब भाग सके, लेकिन ज्यादातर सब यहाँ पे मर गए। और एक ऐसे वक्त में जब कहीं पर भी खाना नहीं था, एक ऐसे वक्त में मेरे मॉम ने मुझे बड़ा करने के लिए अपने एनर्जी को पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया और जिसके वजह से मॉम का एनर्जी ऑब्जर्व करता हुआ मैं तो बड़ा हो गया, लेकिन मॉम का एनर्जी लॉस हो जाने की वजह से वो एक लोअर लाइफ फॉर्म में तब्दील हो गया। लेकिन एक ऐसे वक्त में अचानक से आसमान से एक बहुत ही बड़ा सा बूंद हम लोग के प्लानिट पे गिरा, जो बूंद ना पूरी तरीके से वाइटैलिटी और डिवाइन एनर्जी से भरा हुआ था। और यहीं पर तो हम लोगों को ये दिखाया जाता है कि इस एक बूंद से पूरी तरीके से ये बंजर सा भूमि देखते देखते बहुत सारे फूल फल से भर उठते हैं।
टियान
तो ये सब कुछ सुन ही रहा था, पर तभी ना टियान को तो पानी के अंदर कुछ ज्यादा ही हलचल होता हुआ दिखाई देता है, जहाँ पे तो हम लोग को ये पता चलता है कि छोटू मियाँ के हुक पे तो इस बार कुछ ज्यादा ही बड़ा सा मछली फंस चुका है और जिस बड़े से मछली को पकड़ने के चक्कर में तो वो छोटू मियाँ अपने पूरे पावर को लगा देता है, पर इससे भी कुछ नहीं होता है।
जहाँ
उल्टे तो उस बड़े मछली के पावर के वजह से छोटू मियाँ ही खींचता हुआ चला जाता है। और ये सब कुछ सुनने के बाद और छोटू मियाँ का ये हाल देखने के बाद भी तो टियान को थोड़ा सा भी मजा नहीं आ रहा था, पर फिर भी तो छोटू मियाँ का मदद करने के लिए टियान अभी उसी पानी के अंदर जो मछली था उसी के तरफ देखता है, जिसका पावर और स्पीड तो छोटू से कुछ ज्यादा ही था।
और
इसीलिए तो इस बार झटपट करके छोटू मियाँ का जो फिशिंग रॉड था उसके ऊपर अपना पावर का इस्तेमाल करता हुआ जो बड़ा सा मछली था उसे बाहर निकल लेता है। पर यह मछली इतना ही बड़ा और भारी था कि छोटू का जो रस्सी था वो तो एक ही झटके में टूट जाता है और जो रस्सी टूटते ही तो छोटू मियाँ पीछे की तरफ धड़ाम करके जा गिरता है, जिसे तो टियान क्या होता है कि मुझे दोष मत दो, वैसे भी मैं तुम्हारा मदद करने का कोशिश तो कर रहा था, लेकिन तुम्हारी ये रस्सी तुम्हारा साथ नहीं दिया। जिस पे तो छोटू मियाँ टियान को शुक्रिया कहता है और टियान को शुक्रिया कहने के बाद वो तो दोबारा से उठ खड़ा होकर जोर जोर से हंसना स्टार्ट कर देता है।
और
जो देखता हुआ तो टियान चौंकता हुआ कहता है कि अरे क्या हुआ, तुम्हारा मछली चला गया फिर भी तुम इतने हंस क्यों रहे हो?
तो
छोटू मियाँ तो कहता है कि इसके बारे में तो मुझे पता नहीं, लेकिन हाँ मुझे अब यहाँ पे हंसने का बहुत जी कर रहा है।
हो सकता है कि पहली बार मैं कितने बड़े मछली को पकड़ने का कोशिश किया और जिसके साथ लड़ते हुए मुझे मजा आया,
या फिर ये भी हो सकता है कि मैंने पहले एक मछली पकड़ लिया था इसलिए ये बड़ा सा मछली चला गया, इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा।
वैसे
वैसे भी बड़े बुजुर्ग हमेशा ये कहा करते हैं कि हमेशा खुश रहने से अच्छा होता है। चलो मैं अभी घर चलता हूँ, तुम भी अपने घर चले जाओ। और हाँ अंकल, नेक्स्ट बार जब आप यहाँ पे आएंगे तो अपने साथ एक फिशिंग रॉड ले आना ताकि हम तो एक साथ बैठ के मजे के साथ मछली पकड़ सके।
पर
जाते हुए छोटू मियाँ के तरफ माइंड लिंकिंग टेक्निक का इस्तेमाल करते हुए टियान तो सोचते हैं कि मैं तुम्हें आज दिखाऊंगा कि मेरे दिल में इस सब कुछ का कोई मायने नहीं है।
और
इसी टेक्निक का इस्तेमाल करता हुआ टियान तो छोटू मियाँ से कहता है कि छोटू मियाँ मुझे तो पता नहीं कि तुम इतने खुश क्यों हो, लेकिन चलो मैं आज तुम्हें दिखाता हूँ कि इस छोटे से दुनिया के बाहर भी कितना कुछ है।
पर
छोटू तो उल्टा कह उठता है कि मुझे और ज्यादा खुशी नहीं चाहिए क्योंकि मुझे पता है कि मैं इतना खुश क्यों हूँ। जो सुनते तो टियान झटपट करके अभी छोटू को इसका कारण पूछता है, पर यहीं पर तो हम लोग को ये दिखाया जाता है कि टियान का डिजायर छोटू के दिमाग के अंदर घुसने की जगह तो उल्टा छोटू का डिजायर टियान के दिमाग में आ घुस जाता है।
और
यहीं पर तो छोटू रिप्लाई देता हुआ कहता है कि मेरी खुशी का कारण मेरी मॉम है और जितने दिन तक मेरा मॉम ठीक और अच्छी है उतने दिन ही मैं खुश हूँ। और छोटू का इतना सारा खुशी तो टियान के दिल में जो सुनापन था उसे तो एक ही झटके में फुल कर देता है।
जहाँ
यहाँ पे तो टियान अपने हाथ की तरफ देखते हुए चौंक गया था क्योंकि अभी तो उसका हाथ कांप रहा था, यानी कि पैसा, खाना और लड़की से भी टियान को जो नहीं मिला था वो अभी उसे एक छोटू सा इमोशनल बॉन्ड से मिल चुका है।
और
इसी के साथ इतने सालों के बाद वो तो झटपट करके अपने system स्पेस में घुस जाता है और जहाँ पे आते ही तो system साहब भी झटपट करके टियान का बात सुनने के लिए तैयार हो जाता है, जिसे तभी टियान क्या होता है कि पहली बार जब तुम्हारे साथ मेरा मुलाकात हुआ था तब तुमने मुझे कहा था कि मैं लाखों में आने वाला एक जीनियस हूँ और मेरी किस्मत में cultivation है, इसीलिए तुम्हारे बात मानता हुआ तुम्हारे हर एक मिशन को कंप्लीट करते हुए डिमोनिक इंसानों और जो भी हो सबको हराने के बाद मैं आखिरकार इतना पावरफुल बन गया।
और तो
system साहब क्या होता है कि हाँ प्लेयर तुम सही कर रहे हो, तुम हर एक मिशन को पूरा कर चुके हो और अभी तो तुम फ्री हो और अभी तो तुम्हें अपने मेहनत से कमाए हुए फल का मजा उठाना चाहिए, पर तुम अभी मुझसे क्या चाहते हो? जिसके रिप्लाई में टियान खांसता हुआ कहता है कि कुछ ज्यादा नहीं, बस मेरे लिए एक मॉम क्रिएट कर दो। जो सुनते ही तो system सब कह उठते हैं कि प्लेयर क्या तुम मजाक कर रहे हो, वैसे भी system के अंदर जो डाटा है उसे मैं चेंज नहीं कर सकता, और फिर भी अगर मैं तुम्हारे लिए एक मॉम बना देती हूँ तो वो एआई और नकली होगा जिसके साथ तुम्हारा कोई रिश्ता भी नहीं होगा।
तो टियान कहता है कि हाँ इसके बारे में तो मुझे पता है, इसीलिए तो मैं अपना सब अचीवमेंट और cultivation को गवा के दोबारा से शुरुआत करना चाहता हूँ। और इस बार ना मैं कुछ अलग करना चाहता हूँ क्योंकि इस बार मैं अकेला कल्टीवेट नहीं करना चाहता।
पर
system साहब तो कह उठते हैं कि प्लेयर मुझे माफ कर देना क्योंकि तुम अभी system से भी ज्यादा पावरफुल बन चुके हो, इसीलिए मैं system होकर तुम्हारा कोई भी अचीवमेंट या फिर cultivation को नहीं ले सकता।
और ये सुनते ही तो टियान गुस्से के साथ कह उठते हैं कि अगर ऐसा ही है तो जाओ ना, जाके तुमने मुझे जैसे ट्रेन किया था वैसे ही और किसी को ट्रेन करो ताकि वो आके मुझे मार सके।
पर
system साहब तो दोबारा से कह उठते हैं कि जैसा कि मैंने तुमसे पहले कहा था कि तुम इस पूरे cultivation दुनिया का सबसे पावरफुल इंसान हो और तुम्हारा अथॉरिटी इस system से भी ज़्यादा है, इसीलिए मैं system तुम्हें ना तो कोई मिशन दे सकता हूँ ना तो तुम्हारा किसी भी रिक्वेस्ट को पूरा कर सकता हूँ।
और ये सब कुछ बात सुनने के बाद टियान तो इतना ही गुस्सा हो जाता है जो तो यहाँ पे क्वांटम cultivation टेक्निक का इस्तेमाल करता हुआ क्या होता है बाउंडलेस cultivation, इतना पावरफुल बॉडी और इतना सारा लाइफ स्पैन का मैं रख के क्या करूंगा, मैं सबको सेक्रीफाइस दे के अपने सोल को दूसरे डायमेंशन में भेज दूंगा।
कि ये जो देखते
तो system सब झटपट करके क्या उठते हैं कि प्लेयर ऐसा मत करो, ऐसा करने से तुम्हारा हर एक अचीवमेंट खो जाएगा और प्लेयर का ये एक्शन system के नॉलेज के बाहर है, इसीलिए मैं तुमसे ये कहना चाहता हूँ कि अगर ये हो भी गया ना तो तुम कभी भी यहाँ पे वापस नहीं आ पाओगे। और ये सुनने के बावजूद भी टियान तो हंसता हुआ कहता है कि मैं यहाँ पे वापस नहीं आ पाऊंगा, ये तो और भी अच्छा होगा। और इसी के साथ नेक्स्ट सीन में एक शहर दिखाया जाता है जहाँ पे तो बहुत सारे इंसान इधर उधर घूम रहे थे।
पर यहीं पर तो एक गलियारे के छोर में एक टीनेजर को दिखाया जाता है जिसे देख के तो ये पता नहीं चल रहा था कि ये जिंदा है या फिर मर चुका है, लेकिन हाँ इस टीनेजर के हाथ से खून बह रहा था और जिसके पास बहुत सारे चूहे भी मंडरा रहे थे। लेकिन तभी तो उसे टीनेजर के आंखों को दिखाया जाता है जिसे देख के तो ये पता चल चुका था कि ये टीनेजर तो मर चुका है।
चुका है।
दूसरे और इसी शहर के तरफ एक चमत्कारी रोशनी को आता हुआ दिखाया जाता है और इसी रोशनी को दिखाने के साथ साथ ही तो गलियारे के अंदर जो टीनेजर मरा हुआ था वो तो अचानक से जिंदा उठता है। और हाँ ये तक था, इसी के साथ ये वाला एपिसोड होता है खत्म। आशा है आप लोग को ये वाला एपिसोड अच्छा लगे, अगर अच्छा लगे ना तो सब्सक्राइब और लाइक करते हुए जाना।
मिल।
मिलते हैं इस वीडियो के नेक्स्ट एपिसोड के साथ जल्दी, तब तक के लिए टाटा बाय बाय और हाँ सही होना।